अगर व्रत में आप लोग भी एक ही तरह के पकौड़े खा खा के बोर हो चुके हैं तो आज आप ये वाले पकौड़े बनाएं जो कि बहुत ही डिफरेंट है और बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है। और अब मैं आपको तोड़ के भी दिखा रही हूँ कितने क्रिस्पी है, बहुत ही मज़ेदार। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ गीता और आपका स्वागत है मेरे चैनल Spicy Paakshala में। तो साबूदाना बड़े बड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक कप साबूदाना। तो मैंने यहाँ पे बारीक वाले साबूदाना लिए हैं, आप कोई भी साबूदाना ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले साबूदाने को पीस लूँगी। तो मैंने साबूदाने को पीस लिया है। तो हमें इससे पीसने के बाद एकदम सूजी जैसा टेक्सचर मिला है, दरदरा। मैं इसे एक बर्तन में निकाल लूँगी। एक कप गर्म पानी लिया है और उस पानी से भिगो दूंगी अच्छे से मिक्स करके। तो हमें एक टाइट सा पेस्ट बनाना है, बिल्कुल भी पेस्ट को ढीला नहीं करना है। साबू का जो पाउडर है उसे बस भिगोना है जिससे कि ये थोड़ा फूल जाए। तो मैंने साबूदाने को अच्छे से पानी से भिगो दिया है और अभी 10 मिनट के लिए छोड़ दूंगी। और यहाँ पे मैंने लिया है मूंगफली के दाने। तो 4 चम्मच मूंगफली के दाने हैं, इनको मैंने 10-15 मिनट के लिए पहले ही भिगो दिया था और अच्छे से फूल चुके हैं। तो अब इन्हें मसल मसल कर इनके छिलकों को निकाल लूँगी और बिना पानी के एक दरदरा पेस्ट बना लूँगी। और यहाँ पे मैंने 4 आलू लिए हैं, तो मेरे आलू छोटे-छोटे हैं इसलिए मैंने 4 लिया है। आप अपने ज़रूरत के हिसाब से आलू ले सकते हैं। तो पतले वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लूँगी। तो आलूओं को मैंने ग्रेट कर लिया है। अब इन्हें धो लूँगी जिससे कि इनका एक्स्ट्रा स्टार्च जो है वो निकल जाएगा। तो हमारी तीनों चीज़ें तैयार हो गई है। तो अब एक बर्तन लूँगी और उसमें सारे चीज़ों को मिला लेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ डाल रही हूँ आलू कद्दूकस किया हुआ, और जो हमने साबूदाना का पाउडर जो भिगो के रखा था उसको डाल दूंगी। मूंगफली का पेस्ट बनाया था वो, यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक, जीरा पाउडर है 1 चम्मच, काली मिर्ची पाउडर है 1 चम्मच, और यहाँ पे है थोड़ा सा अदरक और हरी मिर्च दरदरा कुटा हुआ। यहाँ पे मैंने नमक, सेंधा नमक यूज किया है, व्रत वाला नमक। अब इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। तो इस तरह से हमारा देखिए बिल्कुल इतना ही टेक्सचर का हमें चाहिए। तो हमारा मिक्सचर है वो तैयार हो गया है। तो यहाँ एक कढ़ाई में मैंने पहले ही तेल, तेल गरम होने के लिए रख दिया था। तो अब मैं छोटे-छोटे बड़े डाल दूंगी इस तरह से। तो आपके कढ़ाई में जितने बड़े आए उतने ही डालें। तो जैसे ही एक साइड से थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा आप इन्हें पलट दें। तो उलटते पलटते हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है, बिल्कुल क्रिस्पी हो जाएंगे। अगर कढ़ाई में आपके बड़े आपस में चिपक जाते हैं तो टेंशन बिल्कुल मत लेना, जैसे ये थोड़े से ठंडे हो जाएंगे वो अपने आप ही, ही अलग हो जाएंगे।
तो हमारे जो पकौड़े हैं या फिर बड़े कुछ भी बोल लीजिए, वो फ्राई हो चुके हैं। बहुत ही क्रिस्पी, देखने में ही इतने क्रिस्पी लग रहे हैं। तो अब मैं इनको निकाल लूँगी। इसी तरह से मैं सारे पकौड़े बना के तैयार कर लूँगी। तो देखिए, मैंने बोला था ना, अगर बनाते वक्त चिपक जाए तो टेंशन वाली कोई बात नहीं है, बहुत ही आसानी से छूट जाते हैं थोड़ा सा ठंडा होने पर, क्योंकि जब साबूदाना गर्म होता है तो बहुत लूज हो जाता है और वो आपस में चिपक जाते हैं। तो आप देखिए कि इतना क्रिस्पी है कि टूटने में भी टाइम लग रहा है। तो बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी है। तो आप इसे व्रत वाली चटनी के साथ भी खा सकते हैं या फिर आप ऐसे ही खाइए, बहुत ही मस्त लगता है। मूंगफलियों को भिगोकर ही डालें। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि नई नई रेसिपीज़ आपको मिलती रहे, और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा देना जो सबसे पहले वीडियोस देखने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।